लो दोस्तों, Soul Of Light की स्टोरी कंटिन्यू है। इस पार्ट के स्टार्टिंग में हम होंग को देखते हैं जो सेलेस्टियल प्लेस के बाहर वाले इलाके में होता है, जहां पर होंग आसपास देखता है। लेकिन अब सेलेस्टियल प्लेस पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि उसके हर एक जगह में कुछ ना कुछ टूटा हुआ था। जिसके बाद होंग धीरे धीरे हॉल की तरफ जाने लगता है। अब होंग चलते चलते हॉल के गेट तक पहुंच जाता है, जहाँ पर होंग सबसे पहले गेट को खोलने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता है, लेकिन उसका हाथ गेट के आर पार हो जाता है। ये देखकर होंग खुद उस गेट के आर पार चला जाता है। अब होंग अंदर जाते ही अब होंग अंदर जाते हुए भी अपने आसपास की चीजों को देख रहा होता है, क्योंकि उसे बहुत ही ज्यादा ताज्जुब हो रहा था कि आखिर यहाँ पर हुआ क्या होगा। जिसके बाद होंग चलते चलते टाइसन के पास जाता है, लेकिन टाइसन का हालत भी कुछ ठीक नहीं था। उस लड़ाई की वजह से टाइसन काफी ज्यादा घायल और कमजोर हुए अपने थ्रोन पर बैठा हुआ था। तभी होंग टाइसन को देखकर उसे ग्रीट करता है। तभी टाइसन कहता है कि आखिर तुम कौन हो और जब तुम यहाँ पर आए तो मुझे तुम्हारे सांसें महसूस क्यों नहीं हुई। अब इससे पहले कि होंग कोई जवाब दे पाता, टाइसन उसके ऊपर अटैक करके उसे पीछे धकेल देता है। जिसके बाद टाइसन अपने स्वॉर्ड को बाहर निकाल कर होंग के ऊपर लगातार अटैक करना चालू कर देता है। ये देखकर होंग उसके अटैक से बचते हुए कहता है कि सीनियर, आपको जरूर ही कोई गलत फहमी हुआ है, मैं तो आपको जानता तक भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी आप मेरे ऊपर अटैक क्यों कर रहे हो। इस पर टाइसन अटैक करते हुए कहता है कि वो तुम ही हो जो तुम्हारी वजह से हुआ है, ये सब कुछ तुम्हारी वजह से ही हुआ है। अब होंग के पास काउंटर अटैक करने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचता, इसीलिए वो टाइसन के ऊपर थंडर लाइटिंग से अटैक करता है। इस अटैक की वजह से वहां पर एक छोटा सा धमाका होता है, जिसके बाद उस ब्लास्ट के अंदर से हम टाइसन को बाहर निकलते हुए देखते हैं। इस अटैक की वजह से उसे कुछ भी नहीं हुआ था, लेकिन तभी टाइसन अपने कई सारे क्लोन को अटैक करने के लिए भेज देता है। अब वो सभी क्लोन होंग के चारों तरफ से घेर लेते हैं और अटैक करने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये देखकर होंग घबराता नहीं और अपने स्पिरिचुअल बॉडी को एक्टिवेट करता है और फिर एक साथ उन सभी क्लोन के ऊपर अटैक करके उन्हें डिस्ट्रॉय करने लगता है। लेकिन तभी अचानक होंग घबराते हुए जाग जाता है। इसका मतलब होंग ये एक सपना देख रहा था। फिर होंग कहता है कि अगर ये हकीकत होता तो काफी ज्यादा अच्छा होता। जिसके बाद होंग अपनी जगह से उठकर बाहर की तरफ देखता है और कहता है कि जाने का समय हो गया। जिसके बाद सीन बदलता है और हम होंग को एक ग्रेव के पास प्रे करते हुए देखते हैं। वो कहता है कि मॉम, सात साल बीत चुके हैं और अब मैं इंपीरियल एग्जाम में हिस्सा ले सकता हूँ। अब होंग अपनी मॉम के साथ बातें करते हुए काफी ज्यादा इमोशनल हो जाता है। जिसके बाद होंग अपनी मॉम के लिए प्रे करने के बाद एक प्लेस के पास जाता है, जहां पर जाकर होंग घर के दरवाजे ठकठकाने लगता है। जिसके बाद कुछ देर में दरवाजा खुलता है और एक मोंग बाहर आता है, जो होंग को कहता है कि मिस्टर होंग, यहाँ माउंटेन तो बर्फ की बारिश से ब्लॉक हो गया था, लेकिन फिर भी आप अपने मॉम के ग्रेव को देखने के लिए यहाँ पर आए हो।
इस पर होंग कहता है कि इस पर होंग कहता है कि आपको परेशान करने के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं तो बस अपनी मॉम को देखने के लिए आया था और इसके अलावा मैं यहाँ पर रुकने का इजाज़त भी चाहता हूँ और मैं बहुत जल्दी इम्पीरियल एग्ज़ाम भी देने वाला हूँ। इस पर मोंग कहता है कि तो फिर तुम्हारा उम्र हो ही गया इम्पीरियल एग्ज़ाम में हिस्सा लेने का। फिर मोंग होंग को अंदर आने की इजाज़त दे देता है और कहता है कि तो फिर तुम वेस्ट विंग साइड के हाउस में रुक सकते हो, इसलिए तुम सबसे पहले अपने कमरे में जाओ, मैं तुम्हारे लिए गर्म चादर का इंतजाम करता हूँ क्योंकि अभी ठंड बहुत ही ज़्यादा है। इस पर होंग उन्हें thanks कहता है। के बाद अगले सीन में हम होंग को उसके कमरे में देखते हैं जो कि पढ़ाई कर रहा होता है, जहां पर होंग काफी ध्यान से मन लगाकर पढ़ाई कर रहा था, लेकिन तभी अचानक खिड़की से तेज हवा चलने लगता है जिसके वजह से उसका मोमबत्ती भी बुझ जाता है। ये देखकर होंग अपने मन में कहता है कि जब तक मेरा दिल मजबूत है कोई भी भूत मेरे पास नहीं आ सकता। इतना कहकर होंग खिड़की के खिड़की को बंद करने के लिए चला जाता है, लेकिन तभी उसे माउंटेन के ऊपर एक उल्लू उड़ता हुआ दिखाई देता है, जो देखकर होंग कहता है कि क्या यह सदियों पुराना उल्लू का एक भूत हो सकता है। अब होंग खिड़की बंद करने ही वाला होता है, लेकिन तभी एक लड़की उसे पीछे से कहती है कि तुम अभी जवान हो लेकिन फिर भी तुम काफी ज्यादा शांत हो। लेकिन तभी होंग उसे देखकर डरते हुए कहता है कि तुम इंसान हो या फिर कोई भूत। इस पर लड़की कहती इस लड़की का नाम युन होता है। इस पर युन कहती है कि तुम्हें क्या लगता है। इस पर होंग डरते हुए कहता है कि जो लोग इस दुनिया में डरावने दिखते हैं वो जरूर ही भूत ही हो सकते हैं, और वैसे भी मैं एक स्कॉलर हूँ और मैं अपने लाइफ में कोई भी गलत काम नहीं किया है, और इसके अलावा मैं तो बस अपने माँ के ग्रेव को यहाँ पर देखने के लिए आया था, लेकिन अगर तुम मेरे साथ रात बिताना चाहती हो तो तुमने एक गलत इंसान को चुना है। लेकिन तभी यून होंग के ऊपर अटैक कर देती है। ये देखकर होंग काफी ज्यादा डर जाता है, लेकिन यून उसे कुछ भी नहीं करती। लेकिन होंग को लेकिन होंग तो काफी ज्यादा डर जाता है। तभी यून उसे कहती है कि तुम काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बंदे हो, मैं तो बस तुम्हारे साथ मजाक कर रही थी और इसके अलावा मैं कोई भूत नहीं हूँ बल्कि मेरा नाम यून है, और अगर तुम्हें यकीन नहीं होता तो देखो मेरे पास मेरा शैडो भी है। तभी होंग यून को कहता है कि तुम्हारा बेड तो काफी ज्यादा गर्म है, इसलिए तुम कोई भूत तो नहीं हो सकती, तो फिर तुम क्या हो? क्या तुम स्वॉर्ड फेरी से आई हुई कोई फेरी हो या फिर कोई नाइट हो? लेकिन तुम्हारी जैसी लड़की पावर में क्या कर रही है? इस पर, पर यून कहती है कि क्या तुम्हें अजीब पावर और गॉड पर भरोसा नहीं है? इस पर होंग कहता है कि ऐसा नहीं है, मैं भूतों, डीमंस और गॉड के ऊपर भरोसा करता हूँ। अगर तुम उनके बारे में पढ़ते हो और जानकारी हासिल करते हो तो तुम्हें सब कुछ पता चल जाता है। तभी यून उसे कहती है कि जब मैं यहाँ से गुजर रही थी तो मैंने तुम्हें कविता पढ़ते हुए सुना, लेकिन मुझे तो एक टीचर चाहिए था जो कि मेरे रिश्तेदार के बच्चों को पढ़ा सके, इसलिए अगर तुम मेरे रिश्तेदार के बच्चों को पढ़ाने के लिए मान जाते हो तो मैं तुम्हें एडवांस पे पे कर सकती हूँ। फिर यून होंग के सामने कुछ गोल्ड रख देती है, जिन्हें देखकर होंग सोचता है कि ये गोल्ड तो काफी ज्यादा अच्छी क्वालिटी के हैं, क्या ऐसा हो सकता है कि? लेकिन तभी यून कहती है कि लो मैंने पहले ही पे कर दिया, क्या अब तुम पढ़ाने के लिए मानोगे? इस पर होंग कहता है कि मेरा मैं पढ़ा पाऊंगा या नहीं ये तो मैं अपने डिसाइपल्स को देख कर ही कह सकता हूँ, इसलिए हम सबसे पहले मैं अपने डिसाइपल्स से मिलना चाहता हूँ। इस बात को सुनकर यून होंग का हाथ पकड़कर तेजी से हवा में छलांग मारते हुए ले जाने लगती है। ये देखकर होंग कहता है कि अरे नहीं, मैं अभी तैयार नहीं था, लेकिन यून को तो तेजी से उसका हाथ पकड़कर छलांग मारते हुए उसे ले जाने लगती है, जो देखकर होंग तो काफी ज्यादा डर जाता है। जिसके बाद होंग को एक गुफा में लाया जाता है, जहां पर होंग देखता है कि कुछ लोमड़ी को पराना है। ये देखकर होंग कहता है कि यह तो काफी ज्यादा अजीब है, लेकिन तभी लिटिल फॉक्स होंग के कंधों पर चढ़कर कहती है कि सिस्टर आपने एक नया टीचर लाया है, लेकिन ये तो डर ही नहीं रहा, ये तो काफी ज्यादा अच्छा है। और इसी के साथ ये पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है।